Hi everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे lauki ka raita. आपने बूंदी का रायता और खीरे का रायता तो बहुत खाया होगा, लेकिन क्या कभी आपने lauki ka raita try किया है? अगर हाँ तो मुझे बताइएगा कि आप कैसे बनाते हैं, और अगर नहीं तो चलिए आज हम देखते हैं कि lauki ka raita kaise banta है। सबसे पहले मैंने एक lauki ले ली है। एंड एक बात का ध्यान रखिएगा कि रायते के लिए हमेशा बहुत ही सॉफ्ट lauki लेनी है, इसमें जिसमें बीज बहुत ही कम हो, मीन्स अगर ना हो तो बहुत ही अच्छी बात है। देखिए मैंने lauki को धुल लिया है, उसके बाद छील लिया है एंड अभी हमें इसे काटना है। हम इसे बहुत छोटे-छोटे टुकड़ों में काटेंगे। आप देख सकते हैं इसमें बीज भी नहीं है, इसमें बीज बहुत ही बहुत ही मुलायम है, तो हम उसे हटाएंगे नहीं। ये देखिए ऐसे ही lauki को काटना है, बिल्कुल छोटे-छोटे पीसेस में। हमने सारी लौकियाँ काट ली हैं। अभी हमें इसे बॉईल करना है, तो मैं इसे डाल दूँगी कुकर में। कुकर में डाल करके हम इसे एक सीटी आने तक पकाएंगे। देखिए कितना कम हो गया है उबल करके ये। अब हमें इसे ट्रांसफ़र कर लेना है एंड इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। आधा घंटा लगेगा अप्रॉक्स ठंडा होने में। तब तक मैंने dahi को निकाल लिया है। Dahi हमें फेंटनी है, तो मैंने विस्कर की हेल्प से dahi को फेंट लिया है अच्छे से। अप्रॉक्स पाँच मिनट मैंने dahi को फेंटा है। काफ़ी अच्छी कंसिस्टेंसी हो गई है इसकी। देखिए बहुत ही सॉफ्ट dahi बन के तैयार हो गई है। अब मैंने डाल दिया है इसमें आधा चम्मच sendha namak, rock salt, then one four tablespoon black salt, kala namak and, uh, लगभग डेढ़ चम्मच हमारा जीरा, भुने जीरे का पाउडर है, उसे डाल करके हम अच्छे से मिला देंगे इसे। अभी हम, हमारी lauki भी ठंडी हो गई है। अभी हमें इसे मैश करना है, तो हम इसे करछी के ही हेल्प से मैश कर लेंगे या ग्लास से मैश करेंगे। इसे आप मिक्सर में ग्राइंड मत करिएगा, वरना बहुत ज़्यादा स्मूथ पेस्ट बन जाएगा ये। देखिए ऐसे ही हमें मैश करना। हम इसे मैश इसलिए करेंगे क्योंकि अगर इसमें थोड़े बड़े पार्टिकल्स रहेंगे तो वो अच्छा लगता है खाने में। अगर इसे हम ब्लेंड कर लेंगे तो बहुत स्मूथ पेस्ट बन जाएगा, तो वो अच्छा नहीं लगेगा खाने में। अभी मैं, हमारा raita बन के तैयार है। अभी हमें इसे छौंकना है। छौंक लगाने के लिए मैंने ले लिया है एक चम्मच देसी घी, और देसी घी से ही छौंकिएगा, काफ़ी अच्छा लगता है ये। इसे फ्राई करिएगा। इसके बाद मैंने डाल दिया है आधा चम्मच जीरा। जीरा थोड़ा सा चटकने लगेगा तो उसके बाद हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च। गैस को ऑफ़ कर दीजिएगा, उसके बाद सूखी लाल मिर्च डाल दीजिएगा, वरना जल जाएगी। उसके बाद हम इसे फ्राई कर देंगे। एंड देखिए बहुत ही टेस्टी सा raita बन के तैयार है। आप इसे dal chawal के साथ खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। एंड गर्मियों में तो ये बहुत फ़ायदा करता है, पेट को ठंडा रखेगा और dahi भी काफ़ी फ़ायदा करती है, lauki भी काफ़ी हेल्दी होती है। तो एक बार ट्राई करिएगा एंड मुझे बताइएगा। Please like, share and subscribe. Bye.